दोस्तों, आपने हमेशा सुना होगा कि practice makes a man perfect, और इसी धारणा को आगे ले जाते हुए हम लोग कर रहे हैं बहुत सारा प्रैक्टिस BIOLOGY से रिलेटेड। किसके लिए? प्रयोगशाला तकनीशियन एग्जाम जो आपका 29 सितंबर को होने वाला है। इस सेशन में हम लोग कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सॉल्व करेंगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ठीक है, चलो तो देखते हैं। लेकिन मैं आपको अभी भी बता दूं, आप अभी भी प्रयोगशाला तकनीशियन के लिए TEST SERIES नहीं लिए हैं तो आपके लिए ऑफर अभी भी वेट कर रहा है। उनचास रुपए में, सिर्फ और सिर्फ उनचास रुपए में आपको ये TEST SERIES दिया जा रहा है। पूरे के पूरे दस फुल लेंथ टेस्ट आपको मिल रहा है यहाँ पर, और जो टेस्ट है वो दोनों लैंग्वेज में है, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में, और सभी सब्जेक्ट्स है, ऐसा नहीं कि सिर्फ BIOLOGY, सभी सब्जेक्ट्स में क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। ठीक है, चलो, और बिल्कुल लाइव होता है टेस्ट, आपको प्रॉपर रैंक भी पता चलता है आपका, है ना। तो चलो शुरू करते हैं आज का सेशन। उससे पहले बता दूं आपको, आप हमारा TELEGRAM चैनल अभी ज्वाइन कर लें, क्योंकि वहां पर आपको बहुत सारे लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहते हैं। ठीक है ना। और ये रहा हमारा WEBSITE जहां से आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं क्या, TEST SERIES. ठीक है, यहाँ पर नंबर दिया है, इसमें भी आप कॉल या मैसेज कर सकते हैं, और या तो W W W dot life science tutorial dot com पर जाकर भी इनरोल कर सकते हैं टेस्ट के लिए। ठीक है, चलो भाई, और अगर वीडियो पसंद आता है तो यार वीडियो को लाइक भी कर देना और चैनल को subscribe भी कर देना। ठीक है, चलो भाई स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन आज का। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन बहुत इजी क्वेश्चन है, बचपन से सुनते आ रहे हैं ये क्वेश्चन, है ना। Which of the following is the power house of the cell? भाई कोशिका का ऊर्जा गृह किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया, सबको पता है, है ना। दूसरा question, which of the following structure in plants is responsible for the transport of water and minerals? ठीक है, पौधों में जल और खनिजों के परिवहन के लिए कौन सी संरचना जिम्मेदार है? कौन सी संरचना जिम्मेदार होती है पौधों में जल और खनिज के परिवहन के लिए? तो इसका आंसर फ्लोएम नहीं होगा, क्योंकि फ्लोएम क्या करता है, फ्लोएम, फ्लोएम तो फूड का ट्रांसपोर्ट करवाता है, लेकिन ये जो जाइलम है ना, यही करवाता है वाटर का ट्रांसपोर्ट। ठीक है, वाटर प्लस मिनरल का ट्रांसपोर्ट कौन करवाता है? जाइलम। इसको कैसे याद रखोगे? एक्स जाइलम और उसके पहले क्या आता है? डब्ल्यू। ठीक है, तो डब्ल्यू से वाटर और X xylem, W X Y Z alphabetically अगर देखते हैं तो, तो ये, और फ से फूड और फ से फ्लोएम। ठीक है, तो फूड फ्लोएम के द्वारा जाता है। ठीक है, third question, which hormone is known as the growth hormone in human? तो ह्यूमन में ग्रोथ हार्मोन कौन सा है? मनुष्यों में वृद्धि हार्मोन के रूप में कौन सा हार्मोन जाना जाता है? तो क्या ये थायरोक्सिन होगा, इंसुलिन होगा, सोमेटोट्रोपिन होगा या कॉर्टिसोल होगा? तो बिल्कुल सोमेटोट्रोपिन इसका आंसर हो जाता है। क्या? सोमेटोट्रोपिन ग्रोथ हार्मोन के नाम पर जाना जाता है। ग्लूकोज क्या करता है? ग्लूकोज जो है क्या करता है हमारी बॉडी में? ब्लड लेवल, सॉरी ब्लड के शुगर लेवल को मेंटेन करता है, है ना। शर्करा का जो स्तर होता है हमारे रक्त में उसको मेंटेन करता है।
थायरॉक्सिन क्या करता है? मेटाबॉलिज्म में हेल्प करता है, ठीक है ना। चलो बात करते हैं फोर्थ क्वेश्चन की। The genetic material in most organism is composed of. तो अधिकतर जो जीव हो, जीव जंतुएं होती है उनमें आनुवंशिक सामग्री किससे बनी होती है, है ना। जो जेनेटिक मटेरियल है वो किससे बनी होती है? तो यहाँ पर डीएनए ही तो होता है, है ना, आरएनए भी होता है, लेकिन अधिकतर जो ऑर्गेनिज्म है उनमें डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल होता है। चलो question number fifth, which of the following process is responsible for the exchange of gases in the alveoli of the lungs? तो फेफड़े के अंदर एल्वियोलाई में गैसों के आदान प्रदान के लिए कौन सी प्रक्रिया जिम्मेदार होती है? ठीक है, हम सांस ले रहे हैं और छोड़ रहे हैं, तो ये लंग्स के अंदर भी तो एक्सचेंज हो रहा है ना, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आ रहा है एल्वियोलाई से और क्या जा रहा है अंदर, ऑक्सीजन अंदर जा रहा है, है ना, हम लोग जो अंदर ले रहे हैं वो। तो ये जो प्रोसेस होता है एक्सचेंज ऑफ गैसेस, आदान प्रदान गैसों का, ये किसके थ्रू होता है? डिफ्यूजन के थ्रू। डिफ्यूजन क्या होता है? हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन में चीजों का मूव करना, चाहे वो लिक्विड भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है। लेकिन ऑस्मोसिस क्या होता है? ये भी यही होता है, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन में, लेकिन किसका मूवमेंट? वाटर। ठीक है, याद रखना, अगर वाटर का मूवमेंट हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन में हो रहा है मूवमेंट, और बीच में अगर सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन उपस्थित है, है ना, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन अगर बीच में उपस्थित है और यहां से वाटर हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन में जा रहा है, तब ये क्या कहलाता है? ऑस्मोसिस। और इन दोनों प्रक्रिया में एनर्जी की जरूरत नहीं होती है, ठीक है ना, ये पैसिव प्रोसेस है, ठीक है। और एक्टिव में क्या होता है? एक्टिव में तो एनर्जी की जरूरत होती है। फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन भी डिफ्यूजन का ही टाइप है, ठीक है, जिसमें फोर्सफुली डिफ्यूजन कराया जाता है, ठीक है। अब which of the following is a characteristic feature of mammal? निम्नलिखित में से कौन सा स्तनधारियों की एक विशेषता है? तो क्या स्तनधारी, स्तनधारी मतलब जिन, जिनके पास में मेमोरी ग्लैंड होता है ना, स्तनपान करवाते हैं अपने बच्चे को, दूध पिलाते हैं, इनको स्तनधारी बोलते हैं, मैमल्स बोलते हैं। तो भाई इनमें से कौन सा मैमल्स का कैरेक्टर है? तो क्या लेइंग एग है, अंडे देना है? अंडे देना तो मैमल्स का कैरेक्टर नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि जो नॉन कॉर्डेट्स होते हैं वो अंडे देते हैं, है ना। तो यहाँ पर बिल्कुल भी, अच्छा बर्ड्स भी अंडे देते हैं, ठीक है, तो मैमल्स नहीं है बर्ड्स, ठीक है, रेप्टाइल्स भी अंडे देते हैं, है ना, फ्रॉग भी अंडे देते हैं, लेकिन मैमल्स अंडे नहीं देते, ठीक है, तो ये नहीं आएगा इसका आंसर। वार्म ब्लडेड या गर्म रक्त वाला, हाँ बिल्कुल ये इसका आंसर होगा, है ना, वार्म ब्लडेड होते हैं मैमल्स, ठीक है, और बर्ड्स भी वार्म ब्लडेड होते हैं। वार्म ब्लडेड मतलब क्या होता है, इन्हीं को ही होम्योथर्म भी बोला जाता है, ठीक है ना। होम्योथर्म का मतलब क्या होता है, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपनी बॉडी का टेम्परेचर हमेशा कांस्टेंट रख सकते हैं, चाहे इन्वायरमेंट का टेम्परेचर कैसा भी हो, पर्यावरण का जो आसपास के वातावरण का जो टेम्परेचर है, तापमान है, वो कैसा भी हो, अपनी बॉडी का टेम्परेचर ये हमेशा कांस्टेंट रखते हैं और इसके लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी भी लगता है, इसीलिए हमको रोज खाना खाना पड़ता है, है ना। तो हम क्या है, होम्योथर्म है, वार्म ब्लडेड एनिमल है, ठीक है, और हम स्तनधारी में ही आते हैं मैमल्स में, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। गिल्स फॉर रेस्पिरेशन ये नहीं होगा, और फिदर्स तो बर्ड्स में पाया जाता है, ठीक है ना। चलो, पंख जो है बर्ड्स में पाया जाता है श्वसन के लिए, गलफड़े तो पानी में रहने वाले जो ऑर्गेनिज्म है उनमें पाया जाता है, ठीक है, मछलियों में पाया जाता है, फिश में पाया जाता है, और भी हैं बहुत सारे ऑर्गेनिज्म हैं जो पानी में रहते हैं उनमें भी गिल्स पाया जाता है, बट मैमल का ये कैरेक्टर नहीं है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, वार्म ब्लडेड या गर्म रक्त वाला जंतु, ठीक है। Question number seventh, which of the following is the basic unit of life. अरे यार इतना इजी क्वेश्चन, और ऐसे ऐसे क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा सबसे लास्ट में, इलेवेंथ नंबर, दस क्वेश्चन कर रहे हैं, ग्यारहवें नंबर में एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो सबसे ईजी है लेकिन हर एग्जाम में वो क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, कोशिका, सेल को बोलते हैं क्या, जीवन की इकाई, है ना, unit of life, basic unit of life. Question number eighth, आठवां number, which of the following is an example of an autotroph, है ना, स्वपोषी का उदाहरण इनमें से कौन सा है। ऑटोट्रॉफ मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म, ऐसे जीव जंतु जो अपना खाना खुद बनाते हैं, जिनमें कौन आते हैं, पौधे आते हैं, प्लांट्स, जो क्लोरोफिल की मदद से क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं और अपना खाना खुद बना लेते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाता है यहाँ पर, काऊ, भाई ये तो हेटेरोट्रॉफ है, है ना, और इनको हर्बीवोर बोला जाता है, है ना। फिर मशरूम ये नहीं होगा, मशरूम किस में आ जाता है, फंगस में आ जाता है। लेकिन ओक ट्री, ये ओक का पेड़, ये हो जाएगा इसका आंसर, जो क्या करता है, अपना खाना खुद बनाता है, ठीक है, ऑटोट्रॉफ, है ना, ये रहा। ह्यूमन, भाई हम कहाँ से हो जाएंगे ऑटोट्रॉफ, हम तो अपना खाना पकाते हैं, हम लोग अपना खाना बनाते नहीं है। कई लोगों को कंफ्यूजन होता है यार हम लोग तो भी अपना खाना पकाते हैं, मतलब बनाते हैं, तो हम अपना खाना बनाते नहीं है, हम उसको पकाते हैं ताकि टेस्टफुल बनाया जा सके उसको, है ना, ये रहा। चलो question number ninth, which process involves the splitting of glucose to release energy. कौन सी प्रक्रिया में ऊर्जा को मुक्त करने के लिए ग्लूकोज का विभाजन शामिल होता है, है ना। तो फोटोसिंथेसिस में तो ग्लूकोज बनता है, ग्लाइकोलिसिस, बिल्कुल ग्लाइकोलिसिस में क्या होता है, ग्लूकोज को ब्रेक डाउन किया जाता है, दो पायरुवेट मॉलिक्यूल बनते हैं, थ्री कार्बन मॉलिक्यूल, ठीक है, दो पायरुवेट मॉलिक्यूल। क्रेब्स साइकिल नहीं होगा और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चैन भी नहीं होगा, एटीपी बनता है। चलो क्रेब्स साइकिल में तो पायरुवेट आगे जाकर और ब्रेकडाउन होता है। तो आज का लास्ट क्वेश्चन, लेकिन ये लास्ट नहीं है, एक बोनस क्वेश्चन लास्ट में और है, इलेवेंथ नंबर। तो which of the following is not involve in the formation of blood clots, रक्त के थक्कों के निर्माण में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? इनमें से कौन सा है जो ब्लड के क्लॉटिंग में हेल्प नहीं करता है? तो फाइब्रिन करता है, प्लेटलेट भी करता है, थ्रोम्बिन भी करता है, लेकिन ये जो हीमोग्लोबिन है ये क्या करता है, ये ऑक्सीजन को कैरी करता है, है ना, ये ऑक्सीजन कैरी करने का काम करता है, एक जगह से दूसरे जगह ऑक्सीजन को लेके जाने का काम करता है कौन? हीमोग्लोबिन। लेकिन ये ब्लड के थक्का बनने में या क्लॉटिंग करने में हेल्प नहीं करते। इसका आंसर क्या हो जाएगा? लास्ट हीमोग्लोबिन हो जाएगा। अब एक लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर बताना चाहूंगा, पूछा जाता है कि इनमें से कौन से सेल साइकिल के या कोशिका चक्र के कौन से फेज में डीएनए रेप्लिकेशन होता है, तो दे दिया जाएगा आपको G one phase, G two phase, S phase and M phase. तो इनमें से कौन से फेज में क्या होता है, रेप्लिकेशन होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा एस फेज। एस फेज में ही क्या होता है, डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, ठीक है, डीएनए डीएनए का रेप्लिकेशन कौन से फेज में, एस फेज में होता है, ठीक है भाई। चलो, तो यहां पर हमारा आज का सेशन समाप्त होता है। दस क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है ना, आप बिल्कुल अपना नोट्स बनाएं, तैयार करें, और ज्यादा दिन बचे नहीं है तो रिवीजन ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और रिवीजन आप ऐसे ही PYQ क्वेश्चन से बहुत अच्छे से अपना कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आप अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो, और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। और बिल्कुल आप प्रयोगशाला तकनीशियन का TEST SERIES अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं, अभी भी आपके पास सात आठ दिन है, दस टेस्ट है, दो घंटे का एक टेस्ट है, तो आप एक दिन में दो दो टेस्ट करके दे सकते हैं। बिल्कुल आपके पास अभी भी टाइम है, कर सकते हैं आप तैयारी, ठीक है ना। तो और टेस्ट को ज्वाइन कर कर सकते हैं, तो यहाँ पर नंबर दिया, इस पे कॉल करके, और लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहां से भी डायरेक्टली आप ज्वाइन कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ उनचास रुपए में टेस्ट प्रोवाइड किया जाता है।